हाई गाईज आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल विजन प्लूशन कंट्रोल एंड कंप्लाइंस में आज की वीडियो में बात करेंगे यूपी प्लूशन कंट्रोल पोर्ड में कंसेंट के लिए कैसे अप्लाई करें सब्सक्राइब करेंगे यहां पर पूरा अप्लिकेशन फॉर्म रिव्यू करेंगे इसके अलाबा फी का स्ट्रक्चर क्या रहेगा और में ली जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वाइड हैं फॉर अप्लिकेशन फाइलिंग वो क्या-क्या रहेंगे तो शुरू से लिए अंतर तक वी एडियो में बने रहेंगे तो इन्वाइमेंटल लॉस में ली तीन है हमारे पास वाटराइक 1974 एरेक 1981 और अग्वार्मिन्ट्रोटेक्शन अचिछ तो मेंली जो ओडो आन एरेक्ट में प्रोविजियन सें कि कोई भी परसं कोई भी इंड़्य इंड्रेश्री देनौत इ तो कोई भी इंडस्ट्री या फिर कोई भी पर्सनल किसी भी टाइप का इंडस्ट्रियल एक्टिविटी ऑपरेट नहीं कर सकता या स्टैब्लिश नहीं कर सकता without consent from that particular state जहां पर वो स्टैब्लिश करने वाला है या उपरेट करने वाला है तो mainly water act और air act के अंदर ये दो provisions हैं अलग-अलग sections है उतना detail में नहीं जाएंगे उसका कोई मतलब नहीं है यहां पर तो UP pollution control board के पास powers है to implement the environmental laws जो हमने पीछे तीन laws के हमने बात की एर act, water act and the environment protection act तो इस act के अंदर mainly जो भी सारे rules आते हैं हमारे प्लास्टिक, plastic, e-waste, battery, hazardous, biomedical वो सारे rules power drive करते हैं environment protection act से तो UP pollution control board के पास powers है to regulate the industrial operations in their jurisdiction as per the environmental laws और उनको implement भी करना यूप प्लेमेंट भी करना यूप प्लेशन गट्रोल बोड की website का लिंक ये दिया हुआ है आप उसको देख सकते हैं अराम से day to day basis पे कुछ ना कुछ update में आते रहते हैं अब structure के एक बार बात कर लेते हैं यह भी प्लेशन control board में जो structure है वो किस प्रकार है सबसे पहले एक चेर्में तो control board में हाइस जो position है वो chairman की है उसके बाद आता है member secretary के नीचे है अब यह higher authorities जो है member secretary के नीचे chief environmental officer admin जो administration देखेंगे में लिए chief law officer और उनके नीचे law officers then chief account officer and chief environmental officer जो mainly lab को देखते है laboratory और उनके नीचे scientific officer हमारा जो consent का जो review करते हैं वो review करते है chief environmental officers और उनके नीचे regional office तो mainly हर regional office के उपर एक chief environmental officer होता है इसको आगया वह detail में देखेंगे तो में यह में यह दो जो officers हैं यह review करते हैं consent की applications को based on their jurisdiction तो अब jurisdiction कैसे divided है UP state के अंदर उस पर आगे दिखते हैं तो यूपी के अंदर साथ circles में divide किया है अलग-अलग regional offices को तो जैसे कि हमने बात की कि चीफ environmental officers हैं सबसे उपर तो इस seven chief environmental officer मिलेंगे आपको चीफ environmental officers ठीक है इनके अंदर regional offices है तो यहां पर गाज्याबाद में एक गौतंबुद नगर गिर्ड नगड़ा तो यह मुरादाबाद बिजन और बरेली तो जैसे कि हमने पीछे देखा कि चीफ environmental officer के नीचे एक रीजनल officer है जैना chief environmental officer के नीचे एक रीजनल officer है इसके नीचे है यह तो ऐसे बहुत सारे है आरो तो जो मेली आपके अब इन सारे रीजनल office के अंडर अलग-अलग districts है जैसे गाजियाबाद में तो अपने आप में इस डिस्टिक है तो इनके नीचे अगर जैसे लखनौ में और डिस्टिक हो सकती है अगर तो हर एक डिस्टिक के अंदर जो भी डिस्टिक है उसको भी लखनौ रीजनल office की केटर करेगा आगे बढ़ते हैं मेली जो भी हमारी activity है जो इंडस्ट्री है हम लगा रहे हैं उसकी कुछ activity निर्धारित की गई है कि उसका जो pollution इंडेक्स स्कोर है कितना पॉलुटिंग हुआ कोई भी अक्टिविटी कोई भी इंडस्टियल अक्टिविटी है तो उसका पॉलुशन लोट क्या है इंवार्मेंट के उपर उसके बेसिस पे सेंट्रल पॉलुशन कंट्रोल बोर्ड में कटेक्राइशन स्टैबलिश किया है काफी टाइम पहले और डेटो डेटो बेसिस स्पेस को अब डेट भी करते रहते हैं तो सबसे पहले वाइट कैटेगरी जो की सबसे लीस्ट पॉलूटिंग है तो वाइट इसमें पॉलुशन का स्कूप काफी कम है यह नेगलिजिबल भी बोल सकते कुछ केसिस के अंदर सब्सक्राइब ग्रीन कैटेगरी जहां पर पॉलुशन लेवल है उतना नहीं है अगर उपर सम नीचे चलेंगे तो रेट कैटेगरी हाइली पॉलुटिंग है और वाइट कैटेगरी लीस्ट पॉलुटिंग है तो बेस्ट ऑन दे पॉलुशन लोड ऑन दे इन्वार्मेंट इस चार कैटेगरी में सब्सक्राइब किया है सभी इंडस्ट्रीज को तो अप्लिकेशन फाइलिंग के टाइम पर में फोकस जो है वह एक्टिवडी सेलेक्शन के ऊपर रहना चाहिए तो पहला में फोकस अब जो बेसिस है यह जो पीछ आमने चार एक्टिवडी देखी वाइड ग्रीन औरेंज रेड वह किसी साब से इन्होंने सेलेक्ट किया है तो एक प्लूशन इंडेक्स इन्होंने करता है इसके बेसिस पर पता चलता है कि हमारी अक्टिविटी वह वाइट में ग्रीन में औरेंज में या रेड में फॉल करेगी तो में ली एर प्लूशन तो एर प्लूटेंट्स क्या-क्या एमिट कर रहा है वो पर्टिक्लर इंडस्ट्री पी-म है सॉक्स नॉक्स कावा मोन आक्साइड एसेक्टरा तो कुछ एक्टिविटी सिर्फ हमारी पी-म रिली इसके लावा जो इंडस्ट्री बॉलर इस यूज कर रही है जहां पर फ्यूल हमारा डीजल है वहां पर सॉक्स और नॉक्स प्यामिट होता है तो डिपैंड करता है कि आपके इंडस्ट्री एक्टिविटी क्या है उसके बेसिस के उपर यहां पे पड़क्लिए स्कोर डेज करेंगी और और कुछ एक्टिविटी इस सारे के सारे टॉक्सिक मेटल्स को इंक्लूड करते हुए पॉलुटेंट्स एमिट करेंगे इंवार्मेंट में तो उसके बेसिस पे एक स्कोर डिफाइन होगा एक्जम्पल रसल ब्योडी और सी ओडी को दो पॉलुटेंट में लि और जहां पे तीनों प्लुटेंट्स आज आएंगे वहां एक्स प्लस रहेगा स्कॉर एक्स से ज्यादा रहेगा विकास यहां पर प्लुटेंट्स हमारे बढ़ गए इंडस्ट्री एयर और वाटर प्लूटिंग हो सकती है इसके लावा हूँ वही हजार्स वेस्ट भी जन निटीबी का ज़स्त जाएगा वह एक हजाडस वेस्ट कहलाता है यह वह जो एक सल्जग है वह उसको लैंडवल ही किया जा सकता है और इसके लावा और डिपेंड कर करेगा कि उसकी जो हजाडस प्रपरटी जा उसकी जो टेस्ट करने के बाद अगर उसको इंसेट भी की आजा सकता है तो अगर लेंड फैलेबल है थोड़ा लोग रहेगा ठीक लेङ है तो एसको स्कुझ तो यह थोड़ा और खबते लेधा तो अगेस केसे यूज्ड और कि यूज़ डॉइल अगर कोई इंडस्ट्री जन्रेट कर रही है यूज़ डॉइल है तो उस केस में जो हजार्डस वेस्ट जन्रेशन का स्कोर है वो कम रहेगा एस कंपेर टू इस वाले केस में क्यूंकि यहां पर या तो इसको इसे साब से ओन थे पर इस थी परामिटर्स एक स्कोर जन्रेट होता है उसके बेसिस पर क्याटेगरी डिफाइन की जाती है कि वाइट में फॉल कर अगर पहुंसती है एक्टिविटी तो यहां वाइट में उसके लावा 16 के बाद उसके बाद जैसे ऐसे हायर हायर स्कोर होता रहेगा वैसे ऐसे एक्टिविटी रेट की तरफ को मूव करेगी अगर आपको एक्टिविटी अपनी चेक करनी है तो cpcb की कैटिवराइशन अवलेवल है उनकी वेबसाइट के उपर कि मैंने लिंक यहां पर पेस्ट किया हुआ एक बार वेबसाइट में दिखा जाता हूं आपको तो यह वेबसाइट में पहुंच चुके है जो लिंक मै दोगा उसको एक बार आप क्लिक करेंगे तो सीधार स्पेश वाप लैंड करेंगे तो मेंली जो मेजर ली इन्होंने अक्टिविटी लिस्ट की है वह सेवन मार्च 1260 में यहां पर क्लिक करेंगा तो एक PDF जनरेट होता है वहां पर यह चार कैटेगरी जो हमने देखी वाइ टाइम तो टाइम यह एक्टिविटीज को एड़ाउन करते रहते एक्जाम्पल कि एस देखो यहां पर जैसे बाइगा एस प्लांट प्रडेक्शन है तो और इस क्रेपिंग सेंटर्स जो वीकल स्क्रेपिंग सेंटर्स है उसके लिए क्टेग्राइशन अपरेल 2020 में आया है ऐसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे तो जो अप्लाइट जो करना है अपना कंसेंट अपना इंडस्ट्री के लिए सर्टिफिकेट प्लेशन बोड का में लिए यूपी प्लेशन गंटूल बोड का तो उसके लिए हम कैसे पसीद करेंगे तो यूपी गौवर्मेंट का एक पोटल है निवेश मित्रा यह एक सिंगल विंडो पोटल है जो की सभी टाइप की अप्लिकेशन्स हरे गौवर्मेंट डिपार्टमेंट के अप्लिकेशन्स इसी के थुरू अप्लाई की जाती है एक्जाम्पल पलूशन बोड हो गया हमारे यूपी इसके लावा अपका लेंड यूज का अगर कोई डॉक्मेंट आपको बनवाना है लेंड यूज चेंज का तो यहां पर लगबग सारे के सारे स्टेट्स के लिए जो भी अप्लिकेशन जाएगी इसी विंडो से जाएगी इसको इसका नाम है निवेश मित्रा इस सिंगल वि विद रिस्पेक्ट तू यूर कंसर्न इंडस्ट्री तो इसी पर लिए तो मेल नहीं यहां पर लॉग इन का ओप्शन है यहां पर एक रिश्टेशन का ओप्शन आएगा आपके पास तो न्यू रिश्टेशन आपको कंपनी को रेजिटर करना सबसे पहले सिंपल प्रोसेस है रेजिटर करेंगे यहां पर जो इंपोर्टेंट है एक आपका मेल आइडी फोन नंबर के उपर आपके पास कंफर्मेशन के मैसेज़स और लिंक्स आते है एक बार आपने रेजिटर कर लिया तो डैश्बोट कुछ इस टाइक का दिखता है हमको यह डैश्बोट है यह क इस डैश्बोट पर आने के बाद मेली हमको एक कॉमन अप्लिकेशन फॉर्म फिल करना पड़ता है कॉमन अप्लिकेशन फॉर्म यहां पर आपकी जो बेसिक डिटेल्स जाती है आपका किवाइसी डिटेल आपके इंडस्ट्री का एड्रस बगरा कौन प्रमोटर से उसके प Outside jestg employees कि यहांंदी क्या रहिए रही मैंढी यह अप्लिकेशन फॉर्ममीन बहुती जाती है और इसी अप्लिकेशन फॉर्म से जब आप यूपी फॉलशन अरप लग़े यूपी अप्लिक electrical डिपाटमेट में अप्लाई करोगे यह किसी डीपाटमेट मेंट अपलाई करेंगे जो basic information हो यहां से प्लाई कर सके कर लेगा तो एक common application वम का यह purpose है तो जो basic information हो यहां से प्लाई कर लेगा सारे Portals सारे स्टेट्स के portals के लिए यह common application form का छोटा सो फॉर्मेट है आपका पर्सनल लिटिल रहे इसमें कम्मुनिकेशन का एड्रस वगरा एक पर्मनेंट एड्रस और एंटरप्राइस जो आपकी युनिट है उसकी डिटेल्स उसका नाम उसका एड्रस वगरा तो एक बार यहां पर आपने यह फिल कर लिया आपका यूनिट यहां पर रजिस्टर हो जाएगा एक कॉमन अप्लिकेशन नंबर आपको प्रोवाइड हो जाएगा यहां पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर शो करता है बाद हम दिपार्टमेंट इलेक्ट करेंगे क्या सर्विस्यकोप 2020 करनी है क्या सब्स्राइग घ्लिक के और एक न्यू अप्लिकेशन फिर आप अप्लाइद करने के लिए सम्ट्रासीट कर सकते हैं अब जैसे पीछे हमने बात की इधर यहां पर मैं डिपार्टमेंट स्लेट करूंगा अपना यूपी प्लूशिंग कंट्रूल बोर और यहां पर मेरा जो सर्विस रहेगा के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूं या फिर कंसेंट टू ऑपरेट के लिए मैं अप्लाई करना चाहता हूं उसके विसेश पर यहां पर मैं इसको स्लेट करूंगा उसके बाद new application में click करके आके proceed करें है जब first time हम जब भी apply करते हैं consent to establish apply करते हैं किसी भी industry के लिए because जैसे हमने rule में देखा पीछे कि कोई भी industry establish भी नहीं कर सकती है establish भी नहीं कर सकती है और operate भी नहीं कर सकती है without prior consent from state pollution control board तो कोई भी industry establish नहीं करें यह अपनी unit और कोई भी industry operate नहीं कर सकती है तो establish करने के लिए हमको सबस्पहले establish का form हमको apply करना पड़ता है consent to establish यह हमको permission मिलता है कि we can एक बार permission मिल गया तो उसके बाद ही आप अपनी industry को establish करना शुरू कर सकते हैं establish करने का मतलब है आपके पास plot है वहाँ पर industry वगर आप install करना शुरू करेंगे ठीक है industry एक बाद setup हो गया उसके बाद second हमारा step है कि हम operate के लिए apply करेंगे कि हमारा establish हो गया है unit और उसके बाद हम operate करेंगे और establish करना भी तब शुरू करेंगे जह हमको establish grant हो जाएगा और इसके बाद हम establish करना शुरू करेंगे establish करने के बाद फिर हम permission मांगेंगे कि हमको अभी operate करना अपना unit तो फिर operate के लिए हम apply करेंगे और जब first time जब हम application establish के लिए डालते तो एक basic industry detail हमसे मांगता है इस industry detail में आपका नाम हो गया industry का type और category तो category तो यहाँ पर white आएगी green orange red तो जो आपका पहला option है यहाँ पर जो मैंने बताया कि CPCB की website पर आप अपनी activity को चेक कर सकते हैं वहाँ पर लिस्ट कर सकते हैं वहाँ से चेक करने काद एक बार आपने activity अपनी choose कर ली वह activity कुछ भी हो सकती है रेडियमिक्स concrete plant हो गया आप furniture बना रहे हैं इसकलाब आपका basic light engineering works का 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 मैं footwear का का मैं brewery का का मैं तो कोई भी industry हो सकती है वहाँ पर बहुत ज्यादा classification दिया हुआ है जैसे आप select करेंगे अपनी activity को जो suitable activity है आपकी आपकी इस लेक्टिविटी से मिलती जोगती है उसके बाद यह automatically category यहाँ पर आ जाएगी कि कौन से आपका फॉल कर रहा है तो में पॉइंट यहाँ पर यह है कि जो हमारी एक्टिविटी है उसको हम बिल्कुल परफेक्ट हम उसको चूज करें एस पर जो भी हमारा परपोस्ट एक्टिविटी होने वाली हमारी इंडस्ट्रियल उनिट के अंदर अगर उसमें difference अगर आता है तो जो आपकी application है वो reject हो जाती है बेभी उस टाइम पर रिजक्ट ना हो लेकिन जब भी inspection कभी होगा तो उस टाइम पर एक्टिविटी कुछ और find out करता है यूँ पिपलेशन का ट्रॉल बूट का official तो उसके बाद उसको reject कर देगा इंडस्ट्री का scale इंडस्ट्री का status नया project है यह operational project है कुछ cases ऐसे हो सकते हैं कि आपका जो प्रोजेक्ट हो पहले से operational हो और आज आप apply कर रहे हो उसके लिए कि कमिशनिंग की डेट कपसे आप कमिशन कर रहे हैं और यह capital investment यह बहुत major important point है बिकर इसी के basis पे जो भी आपकी फीज जाएगी यूपी प्रोशिंग में यूपी पीसी बी में तो जो आपका फीज है फी में यहां से define होती है जितना भी आपका investment है उसके बेसिस पे आपका फीज डिफाइन होगा आगे हम देखेंगे कि फीज कैसे हम calculate कर सकते हैं इंडस्टी का एड्रस ठीक है तो यह basically address वगरा तो main point यहां पर यह है कि जो हमरा इंडस्टी का activity है वह हम साइच चूज करें और जो भी हम इंडस्टी का नाम वगरा है वह हम उसको साइच से कोई भी spelling stick वगरा उसमें ना हो विकर आगे जाके यह आप edit नहीं कर पाएंगे ठीक है इंडस्टी हो गया अभी हम occupy के detail occupier जो भी application को फाइल कर रहा जो applicant है यहां पर उसका नाम designation उसका address वगरा ठीक है और यहां पर यह तो हो गया कि applicant applicant आपका director भी हो सकता है company का proprietor भी हो सकता है firm का अगर private limited firm है वो किसी को assign भी कर सकते है इस particular application फाइल करने के लिए ठीक है और यहां पर वो पूछ रहा है कि आपके जो directors है उनकी list क्या है अब LLP है और private limited firm है तो वहाँ पर जितने भी डारेक्टर्स हैं या पार्टनर्स है प्राट्रशिप के case में single owner का यहां पर detail आ जाएग अगर आपने basic detail भर लिया उसके बाद आप establish के लिए आपका application open हो जाता है यहां पर mainly 7-8 header है जो हमको fill करने इंडस्ट्री, occupier, others, product, fee, water consumption, air emission and documents तो जो industry detail आपने starting में fill करी है वो automatically यहां पर fetch हो जाती है ठीक है जो चीज फैच नहीं हो रहा है वह आप fill कर सकते है दिखिए यहां पर जैसे कि हमारा status यहां पर हमने purpose दिखाया हुआ है तो establish जब आप apply करेंगे तो obviously आप उसको purpose दिखाएंगे because कि आप industry establish करेंगे है न तो establish करेंगे तो commissioning की date obvious है कि future की आएगी capital investment mainly यह है ठीक है address आगया यह automatically fetch कर लेगा यह मैंने थोड़ा hide किया हुआ data client का data था तो इसमें यह था कुछ detail है नहीं occupies में चलते हैं occupies के अंदर occupies की detail यह automatically वहाँ से fetch कर लेगा यह आप माँ फिल करेंगे अधर स्टेटेल में थोड़ा देख लेते इंडस्ट्रियल एफ्लेट अलाओ टुगेट मिक्स विद डॉमेस्टिस डॉमेस्टिक एफ्लेट तो यहां पर effluent दो टाइप की होते हमारे एक क्यों रहेगा हमारा डंश्टिक डंश्टिक मतला इस्टिक एक्टिवर्टी से मीनली मौश्रूम्स अग्रा के चो निकल रहा है और कला एक आएगगा आपका ट्रेड एफ्ल्लेट कि धिस वे इसलेक्ट यहां होना पे वाट हमारा थो तो वह मिक्स कर रहा है गया डोमेस्टिक गया कि ट्रेड अफ्लिउट हमारा तो वहां पर यसको नहीं करते हैं हमारा जो एफ्लॉट आ ए ट्रेड एंट उसको ट्रीट करने के बाद ही हम परतर वाटर बॉडि में तो डिस्चाज करते हैं जो डॉमेस्टिक एफ्ल उसको डायर्ट हम सीवरेज्स सिस्टम में इसको डिस्चाज कर सकते हैं तो इसको मिक्स नहीं करना है इसीद्धा सीवर में जाके ही मिक्स हो क्यों तो यहां पर यह बेसिक Someti प्रोपोर म gloss utilization क्या हमारा प्रपोट्रेख्ट्ट प्रपोर्पोर्स लैंड थी जो लैंड यूज्ज है हमारा अब क्या हो सकता है कि जो हमारे अंधियू्ट है मोगले किस्ता लुटरेशी को या प्रपोस्ट प्रपोसल है आपके पास की को इंड़स्टर्टि एंदर ही इसको इस्टैब्लिश करें जा एकर कोई और लेंग University होगा तो हपे आपको लेंड इौस उसका चींज करना पड़ेगा तो अग vendor प्रेट podrts प्रट की डिटिल है बाइ प्रोड्यक्स रोग यहां एट पर क्लिक करेंगे प्रोडक्ट की डिटील आपका प्रोड़ो다 का उसका नाम किस quantity में बनेगा पर मंथ, intermittent कोई product तो नहीं है, total quantity per month, यह quantity ही आपको जो डालने है, वो आपका जो industry की capacity है, उसके हिसाफ से डालने है, example, अगर आपकी industry की capacity है, कोई भी product त्यार करने की 10 ton per month, 10 ton per month, तो आप उतना है उसको डाले, क्योंकि यह जो capacity बाद में आप इंक्रीज नहीं करते हैंगे अगर आपको फर्दर इंक्रीज करना है इस capacity को तो आपको expansion के लिए apply करना पड़ता है कि इसे बाइप्रोडेक्ट्स अहां इस बीचे देख लेते हैं यहां पर बाइप्रोडेक्ट्स तो अगर इंट्रमेट्र को बाइप्रोड बन रहा है तो उसकी डिटेल रॉम मटेर तो रॉम मटेर का भी जो फॉर्म आएगा उसी टाइप का आएगा कि रॉम में नाम के हैं किस कॉंटिटिटिंग आप यूज करने वाले हैं अब यह जो फीज है यह आटमेटिकली फैच करता है पोटल अब हमने जो इनिश्यल यहां पर इंवस्मेंट हमने पूट किया था यह 20 लैक्स हमने डाला हुआ और यह कैटिग्री जो हमने चूज की थी हमारी हमारी केस में ग्रीन कैटिग्री तो वन यह के लिए हम इस्टैब्लिश के लिए अपलाई करेंगे अब यहां पर यह आप एडिटिबल है यह आप चूज कर सकते हैं अगर आपका इंडस्ट्री काफी बढ़ी है तो अगर उ जाएगी तो उसके सबसे स्टैब्लिश का जो टाइम पिरिड़ है वह यहां पर डालेंगे एक फीज पर क्लिक करेंगे अपका फीस अपने आप ऑटमेटिकली क्लेट हो जाता है कि सिमिलरली ऑपरेट की केस में आप यहां पर यहां पर टाइप करेंगे आपकी फीस आटमेटिकली यहां पर कल्कुलेट हो जाएगी अब यह 20 लाग के इंवेस्टमेंट के उपर 1500 रुपे की फीस आ रही है अब इस फीस को कैसे हम एक बार चेक कर सकते है कि हमारा क्या पर स्ट्रक्चर अवेलेबल है इनकी वेबसाइट के उपर उसको एक बार देख लेते हैं तो यह अपकी वेबसाइट आप खोल लेंगे अगर यूपी ओसी एम एमस डॉट एनाइसी डॉट तो यहां पर एक फी का कल्कुलेटर अवेलेबल आपको मिलेगा ठीक है आप इस्ट लैप था वो 10 से 50 लैक का स्लैप था तो स्लैप के अकॉर्डिंग यहां पर फिटेन हनेडी फीस आ रही है इसके लावा आप यहां पर यहां पर लिंक दिया हुआ है यहां पर क्लिक करेंगे एक डॉक्यूमेंट उपन होगा पीडियेफ उसमें फीस्ट्रक्चर उने दिया हुआ है मैं एक बर्स का फोटो आपको दिखा देता हूं अब जैसे कि यह रहा अगर वन लैक से टैन लैक का अगर हमारा इन्वेस्ट्मेंट होने वाला है हमारे इंडूस्ट्री के उपर तो यह अमांट लैक्स में है ठीक है तो 500 रुपी फी हमारी पड़ेगी टैन लैक से 50 लैक है तो यहां पर 1500 यह देखिए यहां पर 50 डाला हुआ है 1500 फी हमको बढ़के अप्टू 50 तो 50 यहां पर इंक्लूट किया हुआ है जैसे 51 हो जाएगा मेरी फीस 3000 हो जाएगा यहां पर तो यहां पर कैटेगरी का कोई भी इंटर्वेंशन नहीं है तो कैटे इसी भी कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं यह इन्वेस्टमेंट के वूपर आपका फी कल्कुलेट होता है कभी कभी यह स्ट्रक्चर कभी कभी हो जाता है तो सिस्टम वहां पर ऑटोमेटिक जो कल्कुलेट कर रहा है जैसे हमने पीछे देगा तो वही फीस हमको पे करनी है वहां पे हम कुछ भी नहीं कर सकते फीस को वह हमको अपना यह चेंज करना कि कितने ताइम के लिए हमको वह पर टिकलर हाइब कंसेंट चाहिए परमिशन चाहिए तो इसके साब से हमारी फीस क्लिट हो जाती है कि अग्ला था प्वाटर कंजम्शन तो बाकट कि अधेुर में 3 चाहिए पर पेरामिटर से सोर्स ऑन्वाटर तो सूर्समरा रीवर है और विंद्रा है नौला दैम या फिर मूनिस्वल बॉड़ि है तो मिल जादा सुर्सीन बॉड़ि का रहता है और कुछ-कुछ अरियाज म है यह तो बहोर वैल का भी सोर्स रहता है हमार पास आप प्रमैस्स के अंदर होगा यह के बहुर तो तो क्या है हमारा पानी का और कितना कंग्लिटर करने वाले कॉंटिटी किलो लीटर पूर डे में इसकी वंटिदमेंशन करनी पड़ती है या इम सौलिड हैं इस है लुए कि पाल्टेंगे प्रचाइस्टे उपने हुए दो ayd Aub थे ने लुन इन सब्सक्राइब होभी को यह बात हो रही है तो वहत्षि कितना वेकले घंड हो रहा है यह में बात कर रहें यह में यहां पर और किस टार एक्छास पारी हो सकता है लेंड फिलेबल हो सकता है इस तो यह टाइप आफ वेस्ट इस स्पेसिफिक है एक्टिविटी के अकॉर्डिंग जो भी आपकी एक्टिविटी उसके साब से देन वाटर कंजम्शन डिटेल तीसरे पाव यह तो वाटर हम कंजूम जो करने वाले हैं टोमेस्टिक मे करने वाले हैं इंडस्टियल में यह प्रॉसस में बॉलर में पूलिंग टावर में सब्सक्राइशन के लिए वाटर स्पिर लिगवारा करते हैं बहुत जिग्यापर तो यह है तो तो अब एस पर एक्टिविटी कितना कंजूम करने वाले हैं डोमेस्टिक में तुमारा एक प्रोक्सिमेट कंजेटियों कितना होने वाला है इंडसील एक्टिव तेहां कितना उस करने वाले हैं वॉटर तो यहां पे वॉटर बहले चाट बनाना बहुत जरूरी है कोई बड़ी इंडस्ट्री है तो तो आफ्लेवेंट जन्रेशन डेटेल्स अब हमने वाटर कंजूम्शन की बात कर ली अब वाटर कंजूम हमने जो कर लिया उसके बाद हम वेस्ट वाटर जन्रेट होगा तो उसका डेटेल यह मांग रहा है तो लास्ट में मैंने डॉमेस्टिक और इंडस्ट्रियल चूज कि करा घुल जुदूम करने वाले हैं तो टो कंजूम करने का बाद कुछ वेस्ट नगा वेस्ट व्हörट निकलने वाणा है इंडस्ट्रेट वेस्वाटर कितना ने वाला इस उसकी दूटेल्स और उसे के अशिक्र वेस्ट पर डिपैंड करेगा कि आपका जो प्रुदिजक् यहां पर पानी इन इंडिस्ट्रिल प्रसेस बिल्कुल भी उसकती है वो उस केस में हाँ पर चूज नहीं करेंगे जैसे हमने लास में वाटर कंजप्शन डिटलिस में हमने फिल किया और वाटर एफ्लेंट क्रेक्टर स्टिक्स उसकी करेक्टर स्टिक्स हैं जो एक हम पर नहींगे तो यहां पर हम इसको प्रवाइडनी कर पाएंगे तो एक बार आपर कि केस में जब हम अपूलाई करेंगे तो उस टाइम पर हम अनालेसिस करेंगे जो हमारा एक ट्रीट हो रहा है तो उसके परामेटर्स यहां पर हम फिल कर सकते हैं ऐस पर जो भी रिपोर्ट हमारी हमको प्रवाइड होगी और विदिन में स्टेंडर्ड होना चाहिए अब एरैमिशन में स्टेक डिटेल्स और फ्यूल कण्जैंचर्पियन कंजैंज में सटैक डिटे्ल्स कर रहे हैं या डीजल यूज़ कर रहा है तो उसमें जो फ्यूम्स निकलेंगे उसके लिए एक स्टैक एक एड़ुकेट हाइड पर स्टैक देना पड़ता है फरनेस हो गए इसके लावा इंसलेरेटर जो जहां पर इंसलेरेशन हो रहा है जो वीस्टो एनर्जी प्लांट्स वगर होते हैं तो वहां पर इंसलेरेशन होता है काफी हाइट तो इंसलेरेटर के पास के ऊपर भी एक स्टैक देना पड़ता है एंट एट एक डिगट हाइड फिएक फियूल क्रूब करने वाले अब जैसे ये बॉयलर हम यूज कर रहे है यह डिजी सेट यूज कर रहे है फर ने सिंज कर रहे तो यहां पर हम्मरा फ्यूर क्या कंज्यू्म हो track है न की डीटे जॉरी यह फ्यूर की डीटे़ज डीजल और यह नीड हे अग्रिकेल्ट्चरल मैस्ट है और यह हर स्ट पर कादें एक प्रूलिंड मीर्ट दे एक्जाम्पल जिसे डैली के अंदर एक डैली नहीं एक कमिशन है सीएक्यूम कमिशन फॉर एर क्वालिटी मैनेजिट इन डैली एंसियार तो तो वह सीएक्यूम के आपकर वेबसाइट आप चेक करेंगे तो आपको फ्यूल की लिस्ट मिल जाएगी और कुछ एक्टिविटीज ऐसी है जहां पर आप अग्रिकल्ट्ट्रल वेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं जैसे कि जो ब्रिक किल्न्स है और गुड मैनुफेक्ट्रिंग जाइगरी मैनुफेक्ट्रिंग विनिट्स है तो आपको शूल्स एक्जम्टेट हैं जहां पर आप प्रेश्मट ली को सबसे पहले लोकेशन मैप यह को वी दिस्ट्रिक का अंदर कोई बनीक्राइके अंदर आपका जो ऑनुडेटा ओंपर लोकिट करने वाला अपका प्र प्रॉपॉज उनिटा उसका लोकेशन मैप यह आप गूगल आपका प्रॉपर ले चुटूट और एक्ट्यूड मेंचन होना चाहिए लेंड यूस सेटिफिकेट है अगर आपका इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर है यूनिट तो लेंड यूस सेटिफिकेट की ज़र्वत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि वह अप्रूव इंडस लेकिया है लेंड ओनर्शिप जो भी आपका प् अग्ट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यू मैप कमारी Completion सब्वाइब कैने बात किया कि अगर हमारा इसबी नहीं सब्सक्राइब प्रपोजल या फिर उसका एक एड़केसी रिपोर्ट वगरा तो इनिशल इस्टैब्लिश के केस में हम एक परपोस्ट रिपोर्ट एक समिट करते हैं कि हमारा इतना वेस्ट वॉटर जनुट होने वाला है और इसके प्रविज्ट इसके कंट्रोल्ड के लिए हम यह पर्टिक इन्ट यह क्या उसमें उसके प्ल pén्ट करने वालए हैं फाइनल से डिश्चार्ज पॉइंट जो डिस्चार्ज पॉयंट हमारा या तो सिरिय सिस्टम होगा मुंनिसिबल पॉनडी का या इंदर सिरिय सिस्टम होते हैं परपूजल फोर एर प्रोशंग कंट्रोल सिस्टम अब जैसी की बर्लार यूजब कररें फरनेस यूजब कर वीविछिंडिष कर रहें तो उस केस में हमारे पास स्टैक लगे हुएं है न उस स्टैक में इस जो ने बैस्क्रबर आगर आप लगा रहे हैं तो कि उसका डिटेल्स जैसे हमने ए ट्पी वाटर के लिए इसका डिटेलिक छोट्स रिपोर्ट रहा व्यॡ़्स के है उसकी डिटेल लिए एंड ऑन साइट सेफटें onसाइट disaster management ostros ली जो कि भी मैंटवर साइट पर काम करेंगी तो अंसाइट disaster management प्लैन आगर अट व्यांट सेयटी के लिए क्लिए क्वारपास plans है या आर्थ को अगर आता है क्लैंस है हमारे पास एवाइकुवेशन प्लाइन्स वगेरा तो इस टाइब के एक छोटा सा मैंजमेंट प्लाइन शो करना ज़रूरी है स्टब्रिश के के समें और और अपरेट के समें और डिटेल प्लैन इनफर्मेशन रिगार्डिंग सैंचुरी नेशनल पार्क रिजर्व फॉरेस्ट विदिन 15 किलोमेटर अगर इन में से कोई भी आज यूनिट अगर फॉल कर रही है 15 किलोमेटर के विडियस में आपके है total area of industry and area purpose for different work proposed within premises like as a space for plant and machinery industry इन ले लियाओट मैप की बात की यहां पर मैं यही लियाओट मैप जाने वाला है यहां पर लेकिन यहां प्था डेटेल ले ओर कि जो हमारा यूनिट है वहां पर किस एरिया में हमारा पास मश्चिन डिस्टॉल्ड है किस एरिया में हमारे पास पॉलूशन कंट्रूल एक्यूमिंट हमने स्टॉल किये हुए तो और कहां पर हमारा exit gate है या entry gate है कहां पर हमारे पास जो गौन्मेंट की रोड है या एडिस्टेंट प्लॉट या फिर एडिस्टेंट जो फैक्ट्री ह वह कहां पर है उस सब का डिटेल एक डिटेल लेओट प्लैन यहां पर समिट करना पड़ता है फॉर्म यहां पर कुछ नहीं डालना है यहां पर कोई भी डॉक्मिंट आप अप्लोड कर सकते हैं फॉर्म मेंली जो हमने फॉर्म भरा है इसी की बात हो रही है बैलेंश शीट कि आप की इंवेस्टमेंट के उपर के लिए आपका चर्ठंड अकॉंट्टेट यहां पर मेंचन करेगा कि xyz कंपणी एक इंडिस्ट्री इस्टेश करने वाली है इस address के उपर और इसका जो cost है estimated cost वो इतना होने वाला है तो mainly यहां पर cost किस-किस चीज में cost किस-किस चीज की cost include की जाएगी एक land, building, building, plant and machinery लैंड, building, plant and machinery जो भी proposed cost है वो यहां पर mention करेगा कि इतना लाक रुपीस या इतना पर पोस्ट कॉस्ट है या फिर estimated cost है इस project के लिए तो उसके basis पर ही आपका fees define होगा यूप प्रोशन कांट्रोल बोल में एक आप समरी देख लेते हैं कि कैसे हम apply करते हैं इसके अलावा कुछ documents वह additional मांग लेते हैं कभी कभी वह कब मांगते हूं मैं बताता हूं अपको फिसको आप्लिकेशन आपको समिट करना है वाया निवेश मित्रा पोटर अप्लिकेशन समिट होने के बाद स्क्रूटनी की जाती है आपका जो रीजनल आफिसर वहाँ पर स्क्रूटनी की जाती है अप्लिकेशन की documents वगरा क्या समिट की है आपने अगर उनको कुछ भी deficiency लगती है या फिर कुछ और को चाहिए या कोई document आपने समिट नहीं किया तो एक query में आपसे पूछते हैं वह query का reply देते हैं आप जो हमने document पीछ अप्लोड किये वह उसके लावा भी document मांग सकते हैं आपसे थोड़ा specific आपकी case को समझने के लिए मिल्ली जो air pollution control measures है हमारी या water pollution control measures है इसके लावा जो hazardous waste जो हमने waste की पीछे बात की जहां हमने waste का data फिल किया उसके control measures क्या होने वाले हैं तो उस case में एक query कर सकते हैं और मिल्ली करते ही हैं उस query के reply करने के बाद कुछ time के अंदर मिल्ली इनका जो time period है 30 to 45 days के अंदर certificate को grant करते हैं यह तो थी बात established की consent to establish की हमने बात की अभी तक consent to establish तो operate की case में भी same application form भरा जाएगा लगबग लेकिन कुछ चीजें यहां पर change हो जाएंगी जैसे कि हमने जो सब्सक्राइब के लिए तो उनकी टैस्ट रिपोर्ट की हां वो टूदा स्टेंडर्स जो डिस्चार्ज पैरामेटर से उसको मीट कर रहें की नहीं कर रहें तो वो रिपोर्ट जो है एक पर्टिकलर लैप के थुरू में लिजो एनी बीए लेकरिटिट लैप होती है उन्हीं की रिपोर्ट्स है मानने होती है पोलूशन बूट के अंदर या फिर pollution board के अपनी laboratory भी है तो वहाँ पर भी आप अप्लाई कर सकते हूं lab reports के लिए तो यहां पर हम एंटर करते हैं विजन pollution control and compliance करने में एक अप्लिकेशन फाइलिंग करने में इसके लावा प्लूशन बूट के साथ follow-up करना queries आ रही है कुछ या नहीं आ रही है या अगर टाइम ज्यादा लग रहा है कि लग रहा तो अपना जो स्टेप हमारा consent है जो certificate है उसको procure करना उसको gain करना तो अप्लिकेशन फाइलिंग के जो timeline है as per vision PCC सबसे पहला स्टेप है हमारा document collect करते हैं आप से documents को validate करते हैं जो data है उसको validate करते हैं कि हम यह data यहाँ accurate बैठ रहा है activity के हिसाब से यह एक्टिविटी चूज करने हैं हमको तो document और data validation online application filing जिसमें हम टाइम लेते हैं लगबग दो से तीन दिन का और application filing के बाद ही फी submission अभी online ही फी समिट होता है एक बार फी समिट होगया follow ups आगा ज़रूरी है यह फिर queries अगर वहाँ पर आ रही है department से उसका reply करना timely यहाँ पर आपको timely यह अप्लिकेशन अपनी review करने पड़ते हैं बिकास यह query जब भी release करते हैं वहाँ पर एक duration देते हैं कि तीन से चार दिन का टाइम तीन से चार दिन का टाइम और उस टाइम के अंदर ही query आपको reply करने पड़ती है यह time period एक हफ़ते कभी हो सकता है साथ दिन उसके बाद लगपक्त तीस से पैतारीस दिन में आपका certificate grant हो जाता है बिना किसी intervention के बिना pollution board के office को visit किये भीन और operate की case में consent to operate की case में अगर activity आपकी फॉल कर रही है औरेंज category के रेट category के अंदर तो में लिए दू category के अंदर pollution board से जो official है वो visit करते हैं site को कि जो आप लिख रहे हो document में क्या वो on site available है के नहीं में वाटर pollution और air pollution ने जोटी हमने प्रोविजन सम्झान को provide कराए कि हम गाले control measures क्या है और हजाडस वेस्ट ऑस्थ्राइशन को पर एक वीडियो बनाऊंगा उसको अच्छे से और समझेंगे हम बाद में वहाँ पर हम कोई agreement करना पड़ता मेंली TSDF के साथ या फिर recyclers जो hazardous waste को recycle कर रहा है हमने देखा था हम पर कि जो hazardous waste generate हो रहा है वो landflable होगा दोनों चीजें करते हैं TSDF मेंली और recyclable कोई भी recyclables हो सकता हो तो अपर टी केस में यह चीजे है तो हम कंसेंट्स के लाबा क्या-क्या सर्विस्वं में एंड बैटरी बीट्रीड रेइस्टेशन वाजार्डस विस अथराइशन, EPR, प्लास्टिक वेस्ट EPR रिस्टेशन, E-Waste EPR रिस्टेशन, बैट्री वेस्ट EPR रिस्टेशन तो वीडियों में बनी रहने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद